जय जवान जय किसान का नारा सुनकर आपको कैसा लगता है? क्या आपको लगता है कि यह नारा आज भी उतना ही प्रासंगिक है? शायद नहीं। आज़ादी के बाद से हमारे जवानों ने सीमा पर खून पसीना बहाया, अपने परिवारों को छोड़ा और देश की सुरक्षा के लिए जान की बाजी लगाई, लेकिन बदले में उन्हें क्या मिला? पुरानी पेंशन योजना? नहीं, अब तो सरकार उन्हें UPS का नया लॉलीपॉप पकड़ा रही है। सोचिए, अट्ठारह, उन्नीस, बीस साल की उम्र में जब इन जवानों ने वर्दी पहनी थी तो मन में एक भरोसा था कि परिवार की आर्थिक सुरक्षा पक्की है, लेकिन अब सरकार उन्हें बता रही है कि अगर पैंतालीस साल की उम्र में वी आर एस लेना है तो पेंशन साठ साल की उम्र में मिलेगी, यानी पूरे पंद्रह साल इंतज़ार करो। लेकिन सरकार बताए कि तब तक परिवार क्या खाएगा, कैसे जिएगा? क्या सरकार के पास इसका कोई जवाब है? सरकार UPS में कहती है कि वी आर एस के बाद पेंशन साठ साल से शुरू होगी, साठ साल के बाद शुरू होगी, लेकिन ये जवानों के लिए तो एक बड़ा धोखा है ना। पैंतालीस साल की उम्र में जब ये जवान रिटायर होंगे तो परिवार का गुजारा कैसे चलेगा? आप बताइए। कोई गारंटी नहीं है कि जवान साठ साल तक जीवित रहेगा या नहीं। सरकार कहती है कि UPS में कर्मचारियों का दस परसेंट योगदान होगा, लेकिन भाई जवानों से पूछो, उन्हें चाहिए पुरानी पेंशन, न कि ये नए नए नियमों का झुंझुना।
आज मुझे पंद्रह साल की नौकरी हो गई है, पंद्रह साल की नौकरी हो गई है, पैतालीस पैतालीस की उम्र में मैं रिटायर हो जाऊंगा। मुझे पेंशन साठ साल की उम्र में ही मिलेगी। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? तुम पुरानी पेंशन पे बैठने गए थे ना, मोदी सरकार से तुम बात कर रहे थे तो पुरानी पेंशन पे कर रहे थे। UPS UPS क्यों लेके आए? UPS क्यों लेके आए?
कोई पहली बार अगर विधायक या सांसद बन के खत्म हो रहा है तो उसे क्यों मिल जाती है पुरानी पेंशन?
हम लोगों क्यों नहीं है?
दो हज़ार पाँच के बाद कई ऐसे विधायक और सांसद होंगे जो पहली बार नियुक्त हुए होंगे, तो वो पुरानी पेंशन के अधिकार के में कैसे आते हैं? सोचने वाली बात है ना।
आज विधायक बन जाए, कल रिजाइन दे दे,
पाँच के बाद अगर विधायक और सांसद बन रहे हैं तो उनके लिए पुरानी पेंशन बंद
कल रिजाइन दे दे, पेंशन जा रहे हो।
हमारे बारे में निर्णय ले, निर्णय लेने वाला सौ साल का
क्यों नहीं है?
जो हमारा मुखिया बैठा है,
आदमी कौन होता है? हमारे हमारे लिए निर्णय लेना सौ साल का आदमी कौन होता है? निर्णय लेने के लिए हमारे युवा लोग यु वो लेंगे।
पूछो ना, पूछो।
वो ओपीएस वाला हमें कह रहा है कि आप एनपीएस लो, अपना क्यों नहीं छोड़ के एनपीएस ले रहा है? अगर इतना ही अच्छा तो पहले वो ले।
कर्मचारियों में UPS को लेकर उबाल है, जवान भी अपना हक न मिलने से निराश हैं। UPS में वी आर एस लेने की आयु और पेंशन मिलने की आयु को लेकर केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों में रोष है। उनकी मांग है कि वी आर एस के लिए सेवा अवधि को बीस साल किया जाए। इतना ही नहीं, बीस साल की सेवा के बाद जब वे वी आर एस लें तभी उनकी फुल Pension प्रारंभ हो। केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में पुरानी Pension बहाली का केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। अब UPS के आने से इन बलों में OPS लागू की उम्मीद टूट सी गई है। वजह, केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट में ये बात कह सकती है कि बल भी अन्य कर्मचारियों की तरह UPS के दायरे में आएंगे। यहाँ पर एक पेच भी फंसा रहेगा कि सरकार Capf को संघ के सशस्त्र बल बनाएगी या नहीं। दिल्ली हाईकोर्ट ने Capf को संघ के सशस्त्र बल माना और OPS लागू करने का निर्देश दिया, लेकिन सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई। क्यों? क्योंकि सरकार को शायद इन जवानों की परवाह नहीं है। आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को OPS, लेकिन Capf को नहीं। और अब UPS के चक्कर में तो जैसे OPS का सपना ही टूट गया हो। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाईकोर्ट के निर्देश पर स्टे लगा दिया है और इसी स्टे से सरकार को राहत मिल गई है। लेकिन क्या सरकार को जवानों की तकलीफें नजर नहीं आती? ये वही जवान हैं जो सीमाओं पर तैनात रहते हैं, आतंकी हमलों से लड़ते हैं और आंतरिक सुरक्षा में अपनी जान की बाजी लगाते हैं। तो फिर इनके साथ भेदभाव क्यों? अब तो केंद्रीय कर्मचारी संगठन भी UPS के खिलाफ खड़े हो गए हैं। Nmops का आंदोलन देश भर में चल रहा है। Nmops के अध्यक्ष विजय कुमार बंधु ने कर्मचारियों से OPS बहाली के लिए और nps UPS के विरोध में दो सितंबर से छह सितंबर तक काली पट्टी बांधकर काम करने का आह्वान किया था। ये अभियान शुक्रवार को समाप्त हो गया। अब Nmops द्वारा छब्बीस सितंबर को देश के सभी जिला मुख्यालयों पर विरोध प्रदर्शन करने की घोषणा की गई है। कर्मचारियों के विरोध प्रदर्शन का मकसद केंद्र सरकार को चेताना है, लेकिन सवाल ये है कि क्या सरकार जागेगी? क्या सरकार समझेगी कि इन जवानों का भी हक है पुरानी Pension का? क्या सरकार अपने फैसले पर दोबारा विचार करेगी, दोबारा सोचेगी? सरकार जवानों का दर्द समझो। ये जवान अपनी जिंदगी आपके हाथों में सौंपते हैं, तो आप उनकी ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरतें तो पूरा करो। क्या सिर्फ जय जवान का नारा लगाना काफ़ी है? नहीं, अब वक्त आ गया है कि OPS की बहाली के लिए सरकार आगे आए और इन जवानों को उनका हक दे, क्योंकि अगर आज जवानों का भरोसा टूट गया तो कल देश की सुरक्षा का क्या होगा। OPS जवानों का हक है, इसे देने में और देरी ना करें। जय जवान जय किसान का नारा अब सिर्फ शब्द नहीं बल्कि कार्रवाई की मांग कर रहा है। सरकार अब जवानों को सुने। दोस्तों, आपकी मांग OPS की है, ये हमें पता है और इसीलिए हम OPS का मुद्दा लगातार उठा रहे हैं। इसलिए आप भी हमारा समर्थन करिए, हमें मजबूत करिए, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमारी आवाज़ सरकार के कानों तक पहुंचे। आपके लिए जो हम आवाज़ उठा रहे हैं वो सरकार के कानों तक पहुंचे और सरकार मजबूर हो जाए OPS को लागू करने के लिए। फिर मुलाकात होगी दोस्तों OPS के मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अपना रखिए ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।